Hello dear learners, PG is here and welcome you in PG point. तो आइए हम लोग आज करेंगे आपके चैप्टर नंबर 11 के शॉर्ट क्वेश्चन आंसर, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, है ना। तो इसी के परिप्रेक्ष्य में शुरू करेंगे हम, बिल्कुल भी देरी ना करते हुए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, और अगर अभी तक आपने सेशन को शेयर नहीं किया है तो फटाफट से शेयर कर दीजिएगा। अगर अभी तक आप हमारे इंस्टाग्राम से रूबरू नहीं है तो मैं आपको बता दूँ, PG Point ऑफिशियल के नाम से हमारा इंस्टाग्राम आईडी है, PG Point के नाम से हमारा TELEGRAM CHANNEL है, PG Point के नाम से हमारा ऐप है, और PG Point के ही नाम से हमारा टेलीग्राम भी चैनल है। तो वहाँ पर आप हमसे ज्वाइन हो सकते हैं, जहाँ पर आपको लेटेस्ट न्यूज़ के साथ साथ हर एक चीज़ मिलती है। आज का आपका पहला क्वेश्चन है, क्या कह रहा है कि शैक्षिक प्रशासन कला है या विज्ञान। मैं कहने का इनका आशय ये है कि जो आपका एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन है वो क्या है, आर्ट एंड कल्चर है या फिर वो साइंस है। तो कहीं ना कहीं जो आपका एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन है वो दोनों से जुड़ा हुआ विषय है। मतलब हम ये भी नहीं कह सकते पूर्णतः शैक्षिक प्रशासन जो एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन है वो कला है, या फिर हम ये भी नहीं कह सकते हैं कि पूर्णतः जो भी एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन है वो साइंस, टेक्नोलॉजी या विज्ञान है। तो आइए इसको हम लोग समझते हैं कि कहाँ पर ये शैक्षिक प्रशासन जो है एक कला के रूप में अपना रोल, अपनी भूमिका निभाता है, और कहाँ पर ये विज्ञान के रूप में अपनी भूमिका निभाता है। तो देखिए, कुछ लोगों का मानना था कि शैक्षिक प्रशासन जो होता है, एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन जो होता है वो कला होता है, और कुछ लोगों का ये मानना था कि ये क्या होता है भैया, विज्ञान होता है। तो किसके अनुसार कैसा क्या मानना था, आइए देखते हैं हम ज़रा एक बार फटाफट से सेशन को क्या कर देना भैया, शेयर कर दीजिए ताकि ये बात बच्चों तक पहुँच जाए। ये विचार देखो, अगर हम कहें शैक्षिक प्रशासन एक कला है तो हम ये बात कैसे साबित कर सकते हैं जो आपका एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन है वो क्या है, आर्ट है। तो देखो ऐसा होता है कि शिक्षा प्रशासन अन्य कलाओं की भांति एक कला है, क्योंकि वह ये मानते हैं कि कुशल प्रशासक के अंदर कुछ गुण होने चाहिए और इन गुणों के अभाव में कोई व्यक्ति कुशल प्रशासक नहीं बन सकता है। इस संबंध में दूसरी मान्यता ये भी है कि अच्छे शासक जन्मजात होते हैं, बनाए नहीं जाते हैं। कुछ लोग ये भी मानते हैं कि प्रशासन क्षमता का दर्शन परिस्थिति जन्य होता है। जो आपके स्टोकडिल और मायर्स थे, इनका मानना था कि प्रशासनिक तकनीकों में आवश्यक प्रशिक्षण के बाद जन्मजात गुणों वाले प्रशासक और भी अच्छे प्रशासक बन सकते हैं। देखो, जो आपका शैक्षिक प्रशासन एक कला है, इसके अंतर्गत जो मेन लाइन मानी गई थी वो इन्होंने ये माना कि अगर एक प्रशासक के अंदर कुछ जो इम्पोर्टेंट क्वालिटीज़ हैं वो नहीं होंगी तो वो एक कुशल प्रशासक के रूप में कार्य नहीं कर पाएगा। और इन्होंने कहा कि अच्छे शासक क्या होते हैं, जन्मजात होते हैं, है ना। जो अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं वो कैसे होते हैं, बाई बर्थ होते हैं। अब शैक्षिक प्रशासन एक कला है के साथ साथ एक विज्ञान भी है, तो एक विज्ञान कैसे है ये समझो। प्रशासन के जो लोग विज्ञान मानते हैं, मतलब जो लोग मानते हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन क्या है, एक साइंस है, तो वे इस तकनीकी या प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में रखते हैं। मतलब तो वो इसे कहाँ रखेंगे भैया, टेक्नोलॉजी के फील्ड में इसे उनके विचार को क्या करेंगे, संबंधित करके समझेंगे।
प्रशासनिक समस्याओं को हल करने हेतु प्रशासनिक सिद्धांतों का प्रयोग करना आवश्यक है। ये प्रशासन को एक प्रक्रिया बताते हैं जिसे विभिन्न सिद्धांतों के प्रयोग के द्वारा सुचारू बताया जा सकता है, परंतु यदि वास्तव में देखा जाए, अच्छा मैम वास्तव में क्या है, हमने कहा अगर हम रियलिटी के बेसिस पे बात करें तो जो आपका एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन है, जो शिक्षा प्रशासन है, ना तो हम कहेंगे कि पूर्णतः वो कला है, ना तो मतलब हम ये कहेंगे कि पूरे तरीके से कि एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन आपका आर्ट एंड कल्चर से संबंधित है, और ना ही हम ये कहेंगे कि वो पूरा विज्ञान है, है ना। तो यानी कि ना तो हम कह सकते हैं साइंस है, ना हम कह सकते हैं आर्ट एंड कल्चर है, परंतु आज प्रशासन के वैज्ञानिक पक्ष पर अधिक बल दिया जा रहा है। यानी कि अगर मैं आज के तौर पे देखूं तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा बल किस पर दिया जाता है, मतलब ज़्यादा कह सकते हैं हम परसेंटेज में कौन मान्यता रखता है, तो भैया वैज्ञानिक पक्ष है ना। जो आपके कार्ल बर्टस्टन थे, इन्होंने प्रशासन के वैज्ञानिकता मुख्यतः दो मान्यताओं पर विचार किया। इन्होंने प्रथम प्रशासन उन व्यक्तियों द्वारा संचालित होता है जिन पर किसी संगठन या कार्यक्रम या उत्सव के अंदर निर्णय लेने का भार हो एवं उसे निर्णय का अनुप्रयोग करने की क्षमता, और द्वितीय जिनमें इस ज्ञान की अभिवृद्धि के लिए तथ्यों का पता लगाने की योग्यता हो। तो इस तरीके से शिक्षा प्रशासन जो है, एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन है, वो कला के रूप में किस प्रकार से डिस्क्राइब किया जा सकता है, वो विज्ञान के रूप में किस प्रकार से डिस्क्राइब किया जा सकता है, ये आपने अभी देखा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शैक्षिक प्रशासन का अर्थ बताइए और इसको स्पष्ट करिए। देखिए हिंदी शब्द प्रशासन का अंग्रेजी रूपांतरण क्या होता है भैया, एडमिनिस्ट्रेशन होता है। क्या होता है, एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेशन होता है, ठीक। एडमिनिस्ट्रेशन शब्द व्युत्पत्ति लैटिन भाषा से मानी जाती है। प्रशासन को हम एडमिनिस्ट्रेशन मिनिस्टर से जानते हैं। मिनिस्टर शब्द से मिलकर के बना है आपका जो एडमिनिस्ट्रेशन शब्द है, ये किससे मिलकर के बना है, मिनिस्टर से। अब मिनिस्टर लैटिन भाषा का शब्द है जिसका तात्पर्य होता है दूसरों की सेवा में रत रहने वाला व्यक्ति। मिनिस्टर का मतलब क्या है, मिनिस्टर का मतलब होता है दूसरों की सेवा में रत रहने वाला व्यक्ति। इस प्रकार शाब्दिक रूप से प्रशासन का अर्थ क्या होगा कि अपने अधीनस्थ लोगों की सेवा में लीन रहना। तो प्रशासन व प्रबंध को प्रायः शिक्षाविद एक ही अर्थ में प्रयोग करते थे, जो कि भ्रांतिपूर्ण है। वास्तव में प्रबंध का काम केवल नीति निर्धारण करना है होता है। इसके द्वारा इस बात का निर्णय लिया जाता है कि कौन से काम नए हैं, कौन से काम किए जाने हैं। प्रबंध के द्वारा वर्तमान से लेकर भविष्य तक की योजनाओं का निर्धारण किया जाता है। देखो मैनेजमेंट क्या होता है, सीधी सी बात है भाई, जैसे मान लो ऐसे समझ लो आपके घर में बर्थडे पार्टी है, तो आप उसको मैनेजमेंट पहले से देखोगे ना कि कितने लोगों को बुलाना है, कितने लोगों के भाई आ रहे हैं, उस हिसाब से हम पनीर मंगाएं, उस हिसाब से हम छोला जो है पहले से भिगोएं उसको, मतलब तो कहने का से मैनेजमेंट क्या है, मैनेजमेंट एक ऐसी चीज़ है जो दूरदर्शी प्रक्रिया को अपनाकर उस पर होने वाले जो भी कार्य होते हैं उनको सफलतापूर्वक निभाने का प्रयास किया जाता है। प्रशासन के द्वारा प्रशासक एक ऐसे वातावरण का निर्माण या सृजन करता है जिसे वह संपूर्ण कार्यक्रम को सफलता की ओर निर्देशित कर सके। प्रशासन एक कुशल कलाकार की भांति एक विशेष माध्यम से कार्य करता है जिसे संगठन कहा जाता है। मुख्य रूप से संगठन का संबंध प्रारंभिक अवस्था से है, ऐसी अवस्था जहाँ सभी आवश्यक वस्तुएं जुटाई जाती हैं। उसके बाद में देखिए, केंद्रीकरण एवं विकेंद्रीकरण का अर्थ एवं विशेषताएं स्पष्ट करो। अगर मैं केंद्रीकरण की बात करूं तो केंद्रीकरण का आशय है कि सत्ता शीर्ष अथवा उसके आसपास एकत्र होनी चाहिए, जबकि विकेंद्रीकरण का मतलब क्या होता है? विकेंद्रीकरण करना मतलब अनेक व्यक्तियों का इकाइयों के मध्य सत्ता के विभाजन की व्यवस्था। देखो दोनों शब्द क्या है, केंद्रीकरण का मतलब होता है सत्ता शीर्ष अथवा उसके आसपास एकत्र होनी चाहिए, जबकि विकेंद्रीकरण का मतलब क्या होता है? अनेक व्यक्तियों का इकाइयों के मध्य सत्ता के विभाजन की व्यवस्था करना। तो केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण का अर्थ हम एक अन्य प्रकार से और स्पष्ट कर सकते हैं कि विकेंद्रीकरण के निम्नलिखित पाँच पक्ष हैं और इनके विपरीत जो व्यवस्था प्रबंध होती है उसको हम केंद्रीकरण कहते हैं। मतलब देखो, हम जो आपको ये पांच पक्ष पढ़ा रहे हैं इसका जस्ट ऑपोजिट कर दोगे तो वो आपका किसके अंतर्गत आ जाएगा? केंद्रीकरण के अंतर्गत आ जाएगा। तो सत्ता का हस्तांतरण यानी कि ट्रांसफॉर्मेशन इस प्रकार किया जाए कि स्वेच्छा से कार्य करने का विशाल क्षेत्र अधीनस्थ अधिकारियों को सौंपा जाए तथा शीर्षस्थ मुख्य अधिकारी को कम से कम प्रश्न संबोधित किए जाएं। संगठन की व्यक्तिगत इकाइयों को अधिक शक्ति सौंपी जाए तथा मुख्य कार्यालय में नियंत्रण की मूल शक्तियों को ही रखा जाए। निर्वाचित निकायों के हाथों में अधिक शक्ति सौंपी जाए और प्रशासन के कार्यों को जनता पूरा पूरा सहयोग करे। ये इसका कैसा पहलू है? राजनीतिक पहलू है। जनता के निकट तथा मुख्य कार्यालय से दूर की क्षेत्रीय इकाइयों की स्वतंत्रता दी जाए और विभिन्न कार्यों को संपन्न करने के लिए विभिन्न विभागों का कार्य की स्वतंत्रता दी जाए। अब केंद्रीकरण की क्या विशेषताएं होती हैं? तो सबसे पहले केंद्रीकृत जो व्यवस्था की विशेषता पर प्रकाश डालते हुए जो आपके विलोबी सर थे, इन्होंने कहा है कि अत्यधिक केंद्रीकृत व्यवस्था में स्थानीय इकाइयाँ केवल कार्यवाहक अभिकरणों के रूप में कार्य करती हैं, उन्हें पहले पहल से कार्य करने की कोई शक्ति प्राप्त नहीं होती है। प्रत्येक कार्य को केंद्रीय कार्यालय की ओर से दिया जाता है, यहाँ तक कि आंतरिक प्रबंध के मामले जैसे कि कर्मचारियों की पदोन्नति, यानी कि उनका क्या होना भैया, पदोन्नति होना है ना, कहते हैं कि उनका प्रमोशन हो गया, प्रशासन के साधनों को जुटाना इत्यादि, ये भी क्षेत्रीय कार्यालयों का मुख्य क्या है भैया, कार्यालय की पूर्व अनुमति लेनी पड़ती है। इस तरीके से विकेंद्रीकरण की विशेषताओं की अगर बात करूँ तो जिस व्यवस्था में इकाइयों की को इस बात की पर्याप्त छूट प्राप्त होती है कि वे मुख्य कार्यालय की पूर्वानुमति के बिना ही स्वयं ही विभिन्न मामलों में संबंध में निर्णय ले लें, उसे हम विकेंद्रीकृत व्यवस्था कहते हैं। स्थानीय कर्मचारियों को अपनी इच्छा, सूझबूझ और विवेक के अनुसार कार्य करने की काफ़ी शक्ति प्रदान होती है, लेकिन केंद्रीकरण में ऐसा नहीं होता है, इसका जस्ट ऑपोजिट होता है। शैक्षिक प्रशासन के गुण और विशेषताओं की बात बताइए। शैक्षिक प्रशासन में मानव को प्रधानता दी जाती है, यानी कि जो आपका एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन होता है इसमें किसको प्रायोरिटी दी जाती है, तो मानव को, यानी ह्यूमंस को। जो आपका एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन होता है इसमें नवीनतम व मानवीय विचारधाराओं को मानता है तथा उनसे जुड़ा रहना चाहता है। ये व्यक्ति तथा समाज का विकास करता है। कौन? एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन। ये क्या है? फ्लेक्सिबल होता है। कौन? एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन। मनोवैज्ञानिक, दार्शनिक, राजनीतिक तथा सामाजिक तत्वों को प्रभावित करता रहता है और शैक्षिक प्रशासन का संचालन सहानुभूति, प्रेम एवं सहयोग की भावना पर अधिक अवलंबित है। शैक्षिक प्रशासन की विशेषताओं की यदि मैं बात करूँ तो शैक्षिक प्रशासन लाभ न कमाने वाला प्रतिष्ठान है। ये प्रमुखता लोक कल्याण या समाज सेवा के लिए है। शैक्षिक प्रशासन का घनिष्ठ रूप से संबंध मानव जीवन, समाज परिवर्तन व राष्ट्रीय विकास से होता है। शिक्षा समाज सुधार का उत्कर्ष का प्रमुख साधन है। जो आपका एजुकेशन है, जो शिक्षा है, सीधी सी बात है कि अगर आप बच्चों को आज अच्छी एजुकेशन दोगे तो उससे होगा क्या, उससे वो बच्चा <clears throat> देश का एक जिम्मेदार, एक कर्तव्यनिष्ठ नागरिक बन करके तैयार हो जाएगा। और इस तरीके से अगर सभी बच्चे हो जाएंगे तो जो हमारा समाज है वो सुधार की ओर हो जाएगा। भाई अभी भी ऐसी समाज में बहुत सी ऐसी बुराइयां हैं, लेकिन अगर हम अपने बच्चों को अच्छे से पढ़ाएं लिखाएं, सब कुछ करें, तो आगे आने वाले नागरिक सब अच्छे हो जाएंगे, बुराइयों का धीरे धीरे क्या होगा भैया, अंत हो जाएगा। शिक्षा प्रशासन का मुख्य उद्देश्य क्या होता है भैया, लोगों की भलाई करना और शिक्षा संस्थाओं की उपलब्धि संख्यात्मक ना होकर के गुणात्मक होनी चाहिए। शैक्षिक प्रशासन के व्यापक अर्थ को स्पष्ट करिए, मतलब एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन जो है इसका व्यापक अर्थ क्या है। तो वस्तुतः अगर हम देखें तो इसकी जो प्रोसीजर है, जो इसका प्रोसेस है, वो बहुत ज़्यादा वाइड है, बहुत ज़्यादा व्यापक है। इसके अंतर्गत आपके बाह्य शासन और आंतरिक प्रशासन के समान रूप में समावेश होता है। यानी कि अगर मैं शैक्षिक प्रशासन की बात करूं तो उसको दो तरीके से पढ़ा जाता है। कौन कौन सा भैया, नंबर एक आपका बाह्य प्रशासन और नंबर दो आपका भैया क्या, आंतरिक प्रशासन। शिक्षा के बाह्य प्रशासन की अगर हम बात करें तो शिक्षा का बाह्य प्रशासन उस प्रभाव एवं आदेश की ओर संकेत करता है जो उच्च स्तर की शक्तियों अथवा केंद्रीय एवं राज्य की सरकारों द्वारा दिए जाते हैं। भारत में बाह्य प्रशासन शिक्षा संबंधी नियमों का निर्माण करता है और पाठ्यपुस्तकों एवं पाठ्यक्रम का निर्धारण करता है। इसके अतिरिक्त वह विद्यालय भवन निर्माण में खेलों के मैदान की व्यवस्था, आर्थिक सहायता देना, है ना, और वेतन देना, इन सब की सेवा की दशाओं का सत्र की अवधि का और निर्धारण करना, इस प्रकार की अन्य समस्याओं के विषय में निर्णय देता है। आंतरिक प्रशासन, ये आपने क्या पढ़ लिया भैया, बाह्य प्रशासन के विषय में। अब आंतरिक प्रशासन में क्या होता है, हमने कहा आंतरिक प्रशासन का मतलब होता है उस व्यवस्था से लगाया जाता है जो किसी विद्यालय का नेता, प्रधानाध्यापक अपने साथियों तथा व्यवस्थापक, शिक्षक और छात्रों की सहायता से विद्यालय के प्रतिदिन के कार्यक्रम एवं क्रियाओं के संचालन के लिए करता है। इस प्रकार स्पष्ट है कि शिक्षा प्रशासन के अंतर्गत बालक, शिक्षक, प्रशासक, प्रबंधक, प्रधानाध्यापक, अभिभावक, समाज, है ना, और ये सारे सामंजस्य और समन्वय यानी कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन के साथ में काम करते हैं। शिक्षा प्रशासन का संबंध उपर्युक्त मानवीय तत्वों से ही नहीं है, बल्कि भौतिक तत्व भी होते हैं। जैसे भौतिक तत्व के अंदर आप स्कूल बिल्डिंग हो गई, टीएलएम हो गए, साज सज्जा, फर्नीचर, ये सब आता है। अब इन दो प्रकार के तत्वों के अतिरिक्त शैक्षिक प्रशासन के अंतर्गत पाठ्यक्रम यानी कि करिकुलम, पाठ्य पुस्तक यानी कि बुक्स, विधियाँ यानी कि कौन सी शिक्षण विधि को हम अपना करके बच्चों को पढ़ा रहे हैं। हम बच्चों को वैज्ञानिक विधि के माध्यम से पढ़ा रहे हैं, हम बच्चों को प्रयोगशाला विधि के माध्यम से पढ़ा रहे हैं, है ना, हम बच्चों को किसी भी विधि के माध्यम से पढ़ा रहे हैं। और उसके बाद में ये सब आपका शैक्षिक प्रशासन के अंतर्गत आ जाता है, जैसे कि आपका सिद्धांत हो गए, नियम हो गए, सामुदायिक आवश्यकताओं आदि का समावेश होता है। इस प्रकार शैक्षिक प्रशासन का तात्पर्य शिक्षा प्रक्रिया। अब देखो यहाँ से हम क्या समझ में आया कि शैक्षिक प्रशासन का तात्पर्य शिक्षा प्रक्रिया को सुचारू रूप से चलाने वाली उस व्यवस्था से है जिसके अंतर्गत प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से काम करने वाले व्यक्तियों की <clears throat> विचारों एवं प्रयासों के में सामंजस्य या संबंध स्थापित किया जाता है और भौतिक तत्वों एवं शिक्षा संबंधी अन्य साधनों को इस प्रकार उपयोग किया जाता है कि छात्रों में मानवीय गुणों का विकसित विकास प्रभावशाली ढंग से हो सके। तो यहाँ से आपने भौतिक तत्व, मानवीय तत्व और उसके बाद में आंतरिक प्रशासन और बाह्य प्रशासन के बारे में समझ लिया। अब देखो बाह्य एवं आंतरिक प्रशासन से आप क्या समझते हैं, अभी हमने आपको ऊपर ही पढ़ाया जस्ट एकदम। बाह्य प्रशासन का मतलब अभी हमने आपको बिल्कुल बिल्कुल अभी बताया क्या कि शिक्षा का बाह्य प्रशासन उस प्रभाव एवं आदेश का संकेत देता है जो उच्च स्तर की शक्ति द्वारा दिए जाते हैं। कैसे भैया? उच्च यानी कि हाई लेवल की पावर के द्वारा दिए जाते हैं। भारत में शिक्षा के बाह्य प्रशासन का अर्थ शिक्षा विभाग। अब जैसे आप देखो कहते हैं एनईपी ट्वेंटी ट्वेंटी के अनुसार ये होगा, कहने लगे कि सी बी कहने लगे कि फलाने आयोग की तरफ से ये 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 बदलाव हो गए। हम्म तो जो ये शिक्षा विभाग होते हैं इनके द्वारा जो भी शासकीय नियंत्रण से लगाया जाता है, ये सब बाह्य प्रशासन नियमों का निर्माण करते हैं और तथा पाठ्य पुस्तक एवं पाठ्यक्रम निर्धारित करते हैं। मतलब देखो आप सिलेबस डिफाइंड एकदम है ना, कहीं पे भी जाओ आपको एनसीईआरटी में वही चैप्टर्स मिलेंगे। तो ये सब काम किसका होता है? बाह्य प्रशासन का होता है। इसके साथ ही वह भवनों के निर्माण एवं खेल के मैदानों की व्यवस्था में सहायता देता है, साथ ही उनके लिए निर्देशक सिद्धांतों का निर्धारण करता है, वह शिक्षकों तथा अन्य कर्मचारियों के वेतन, सेवा की दशाओं, सत्र की अवधि आदि का निर्धारण करता है। निर्धारण करता है। आप ये मत सोचो कि दे देते हैं रुपए, नहीं भाई, निर्धारण करते हैं सिर्फ। आंतरिक प्रशासन की अगर मैं बात करूं, इंटरनल एडमिनिस्ट्रेशन की, तो ये उस व्यवस्था से लगाया जाता है। मतलब इसका मतलब कि जो जैसे विद्यालय का नेता अपने साथियों की सहायता से विद्यालय के प्रतिदिन के कार्यक्रमों और क्रियाओं के संचालन के लिए स्थापित करता है। इसके अतिरिक्त विद्यालय का नेता अपने शिक्षकों अन्य कर्मचारियों, प्रबंधकों तथा छात्रों के सहयोग से शिक्षा विभाग द्वारा निर्धारित सामान्य नियमों के अनुसार विद्यालय की व्यवस्था करता है। एक अच्छे शिक्षक या प्रशासक के गुणों का वर्णन कीजिए। Most important question from the exam के पॉइंट ऑफ व्यू, क्योंकि 2018 में पूछा जा चुका है। तो एक अच्छे शैक्षिक प्रशासक के लिए विद्यालय प्रबंधन एवं विद्यालय के कर्मचारियों में उचित समन्वय होना अत्यंत आवश्यक है। ये नहीं कि फलानी मैम फलाने से जल रही हैं, पता चले पूजा मैम पिंकी मैम से एकदम जेलस फील कर रही हैं, पिंकी मैम रिंकी मैम से एकदम जेलस फील कर रही है, ऐसा नहीं होना चाहिए। सब में कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन के जैसी जो है एक जो नीड होती है वो होनी चाहिए। विद्यालय हो या अन्य कोई संस्थान बिना उचित समन्वय या सहयोग के विकास नहीं कर सकता। हमने कहा यहाँ पर सिर्फ मैं स्कूल की ही बात नहीं कर रही हूँ, आप किसी भी संस्थान को ले लीजिए, चाहे वो आपका कंप्यूटर इंस्टीट्यूट हो, चाहे जहाँ आप पार्लर सीखने जाती हो, या चाहे जहाँ आप मेहंदी सीखने जाते हो, या आप कुछ भी नया सीखने जाते हो, तो हम आपको बता दें उसमें कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन बहुत ज़रूरी होता है। विद्यालय में तो विभिन्न पृष्ठभूमि के छात्र तथा शिक्षक एवं अन्य कर्मचारी वर्ग आते हैं। ऐसी स्थिति में सभी के मध्य उचित समन्वय एवं सहयोग अत्यंत आवश्यक होता है। इसके अतिरिक्त अच्छे प्रशासक के लिए कुछ अन्य गुणों का होना भी <clears throat> आवश्यक है। कैसे? सबसे पहले निश्चित उद्देश्य होने चाहिए। मतलब एक मान के चलो, एक जो अच्छा अच्छा प्रशासक का मतलब यहाँ पर होता है एडमिनिस्ट्रेटर। क्या होता है भैया? एडमिनिस्ट्रेटर। और एक अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर कौन होता है? वही होता है जिसका उद्देश्य क्या होता है? निश्चित होता है। एक अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर वही होता है जिसका गोल क्या होता है? डिफाइंड होता है या डेफिनेट होता है। ठीक, नेक्स्ट देखिए क्या कहना है, प्रेरणादायक वातावरण प्रदान करने वाला होना चाहिए। जो भी आपका एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन होना चाहिए वो बच्चों को कैसा वातावरण दे, कैसा एनवायरनमेंट दे भैया, वो बच्चों को प्रेरणादायक यानी कि मोटिवेशनल एनवायरनमेंट दे, ताकि बच्चा उस परिवेश में रह करके चीज़ों को अच्छे से सीख पाए और वो जो भी अधिगम की प्रक्रिया है वो सफलतापूर्वक निर्वाह हो जाए। संप्रेषण का मतलब होता है कम्युनिकेशन। सीधी सी बात है, अगर कोई शैक्षिक प्रशासक कम्युनिकेशन में वीक है, है ना, तो वो बहुत अच्छा टीचर नहीं बन पाता है। मतलब कहने का आशय ये कि एक अच्छा जो शैक्षिक प्रशासक होता है वो छात्रों, शिक्षकों तथा कर्मचारियों के मध्य सहयोग एवं संप्रेषण को बढ़ावा देता है। छात्र एवं शिक्षक के मध्य जितना अच्छा संप्रेषण होता है, छात्र उतना अच्छा प्रदर्शन करता है। छात्र परिवार के पश्चात यदि किसी यदि किसी स्थान पर सर्वाधिक समय व्यतीत करता है तो वह विद्यालय होता है। इसके लिए एक अच्छे प्रशासक को संप्रेषण को बढ़ावा देना चाहिए। दूसरों की सलाह सुनने वाला होना चाहिए। ये नहीं कि सिर्फ अपनी बताए जा रहे हैं, अपनी सुनी जा रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। दूसरों की सलाह सुनने वाला होना चाहिए और एक प्लानर, एक गुड प्लानर होना चाहिए। जो आपका शैक्षिक प्रशासक है वो एक गुड प्लानर भी होना चाहिए, यानी कि चीज़ों को सोच पाए कि आज हम फलानी मैम का पीरियड वहाँ लगा देंगे, कल इन्होंने छोड़ दिया एक महीने बाद स्कूल में, तो फिर हम यहाँ पर किसको इंगेज करेंगे। तो ये सब चीज़ें सोचना। साथ में आज क्लास थर्ड में अच्छा मैथ्स का पीरियड खाली है, चलो जाइए पिंकी मैम आपका पीरियड फ्री है, वहाँ पढ़ा दो जाके। तो ये सब चीज़ें जो होती हैं ये आपके एक प्लानर के रूप में आती है। और एक एक जो आपका स्कूल का एडमिनिस्ट्रेटर है, जो आपका प्रशासक है, अगर वो ऐसे रूल निकालता है तो ये निश्चित मानिए आपकी उसको ना बहुत अच्छे तरीके से निभाया जा सकता है और तभी वो जो प्रशासक है वो एक गुड प्लानर कहलाएगा। प्रतिभा की पहचान करने वाला होना चाहिए, यानी कि बच्चों में कौन सी स्किल है इसका भी पहचान करने वाला होना चाहिए। नेक्स्ट चैप्टर है चैप्टर नंबर ट्वेल्व, जिसमें प्रधानाचार्य विद्यालय पर्यवेक्षक के रूप में, जो आपका प्रधानाचार्य होता है वो विद्यालय में पर्यवेक्षक के रूप में कैसे कार्य करता है, यानी कि प्रिंसिपल एज स्कूल सुपरवाइजन या सुपरविजन के तहत कैसे काम करता है, ये आपको इस वीडियो में खैर जब नेक्स्ट क्लास शुरू होगी तब समझाया जाएगा। आगे के चैप्टर्स की अगर मैं बात करूँ तो बहुत नहीं है, चार शॉर्ट आपके इसमें हैं। और उसके बाद में चैप्टर नंबर थर्टीन की अगर मैं बात करूँ तो ये वाला चैप्टर आपका मे बी लास्ट चैप्टर है, तो थोड़ा सा बड़ा होगा लेकिन फिर भी इतना बड़ा नहीं है। बारह क्वेश्चन हो रहे हैं, यानी कि दो क्लासेस के माध्यम से आपके दोनों के शॉर्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे। इससे पहले मैंने जो भी आपकी ईजी नोट्स की क्लासेस ली हैं आप उनको ज़रूर पढ़ लीजिएगा। अगर आप पूरी बुक का पढ़ने का समय नहीं है आपको तो आप इजी नोट्स जो हैं उनसे बहुत अच्छे से चीज़ों को पढ़ते रहिएगा। साथ में जो मेरे नोट्स हैं अगर लिए हैं तो इट्स वेल एंड गुड, नहीं लिए हैं तो अब लेना भी नहीं। क्यों मैं मना क्यों कर रही हूँ, हमने कहा फर्जी में आपका रुपया ख़राब होगा, निन्यानबे या डेढ़ सौ रुपये का जो भी कोर्स होगा, उससे अच्छा ये है कि आप पच्चीस रुपये इन्वेस्ट करिए और मॉडल पेपर लीजिए। निन्यानबे रुपये खर्च करने से बेटर है कि मॉडल पेपर लीजिए और मॉडल पेपर को अपने आप से सॉल्व करिए। मैं आपको पहले ही बता दूं मॉडल पेपर सॉल्व आउट नहीं हुए। बहुत लोगों के ये कमेंट है कि मैम सॉल्व नहीं है, सॉल्व नहीं है, तो मैं आपको पहले ही बता दूं कि वो एप्लीकेशन पे चलने वाले वीडियोस हैं, वहाँ पर आप लाइव चैट नहीं कर सकते हैं और ये सब चीज़ें वहाँ पे हम उनको समझा सकते हैं ना।